Hello Friends, Provident Fund काफी अच्छा रिटर्न देता है, लेकिन कभी हमको जुरत पढ़ जाती है तो हमको पैसा निकालना ही पढ़ता है तो दोस्तों, वो कैसी जुरत हो सकती है जिसमें allowed है पैसा निकालना, वो है marriage of self, children या sibling, education of self या children, treatment करवाना है आपको किसी का, purchase और construction of dwelling house, अगर आपको तूट फूट गया है उसको आपको बनवाना है, repayment of housing loan, purchase of plot flat या house, additional alteration of house तो दोस्तों, कैसे आपको apply करना है यहाँ पे, आपको इस link पे जाना है, यहाँ आपको description पे दे देंगे, यहाँ पर आपको अपना UN, जो number होता है, वो आपको register करना है, अगर आपने नहीं किया हुआ हुआ है, तो आपको सीधे login करना है, member ID और password से, यहाँ पर आपको फिर online services tab में जाना है, और वहाँ पर claim पे click करना है, सारा details भरके आपको submit कर देना है, online अगर आप apply कर रहे हैं, तो KYC details करना बहुत अनिवार रहे है, वो आप कैसे कर सकते हैं, इस link पे जाएं, अपना UN activate करें, और अपना member ID फिर password डालके login करें, KYC पे click करके, जो manage tab के अंदर में आता है, यहाँ पर जाएं, अपडेट करें details और save कर दें, यहाँ पर आपके KYC अपडेट हो जाएगी, तो यह करना है आपको, KYC अपडेट में आजकल दो चीज़ें करनी पड़ती हैं आपको, आधार card और pen card का number आपको अपडेट करना प process हम आपको सारा description में भी दे देंगे, धन्यवाद